Hello friends, welcome back to my choice agriculture. I am Saurabh Pratap. आज हम बात करने वाले हैं agriculture optional की, कि कैसे हम प्रिपेयर कर सकते हैं इसको यूपीपीसीएस के लिए और UPSC के लिए। यूपीपीसीएस और UPSC की बात हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि यूपीपीसीएस का जो syllabus है UPSC के ही तर्ज पर बनाया गया है और यूपीपीसीएस का syllabus में से कुछ पॉइंट्स जो हैं यूपी स्पेसिफिक हो जाते हैं। तो समझने की ज़रूरत है हमें ये कि agriculture optional लेना चाहिए या नहीं। तो चलिए समझते हैं कुछ डेटा। यहाँ पे मैंने सक्सेस रेशियो के बारे में दिया हुआ है कि जो अदर ऑप्शनल्स हैं इनके सक्सेस रेशियो क्या है। हिस्ट्री की जो प्रेफरेंस है अराउंड वन थाउजेंड स्टूडेंट्स ने हिस्ट्री को प्रेफर किया था एज ऑप्शनल। फिर सोशियोलॉजी में अराउंड फोर्टीन हंड्रेड ने प्रेफर किया था। देन जियोग्राफी सबसे ज़्यादा प्रेफर किया जाने वाला सब्जेक्ट है। आज के टाइम पे तो एक एंथ्रो भी चल रहा है, हालांकि एंथ्रो का डेटा मेरे पास नहीं था इसलिए मैंने यहाँ पे मेंशन नहीं किया। अब बात आई पी एस आई आर की, तो ऐसा ही कुछ देखने को मिलता है। अराउंड ट्वेल्व हंड्रेड स्टूडेंट्स ने ऑप्ट किया, जिसमें से वन हंड्रेड सेवनटीन को रिकमेंड किया गया। हालांकि ये डेटा जो है टू थाउजेंड सेवनटीन का है, उसके बाद का डेटा अभी रिलीज़ नहीं किया UPSC ने। जैसे रिलीज़ करेगा मैं आपके पास ऐसा वीडियो बना के डाल दूंगा। फिर पबएड काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर था उस टाइम पे, तो एलेवन हंड्रेड स्टूडेंट्स ने लिया था, जिनमें से वन हंड्रेड नाइनटीन को सक्सीड मिली। ठीक है, देन यहाँ पे आया agriculture optional, most neglected optional है, बट यहाँ पे सक्सेस रेशियो देखिए इलेवन कैंडिडेट्स को रिकमेंड किया गया, सक्सेस रेशियो कितना हो गया ट्वेल्व पॉइंट फोर। यहाँ से आप कुछ एनालाइज करने की कोशिश करिए, कम स्टूडेंट्स हैं बट सक्सेस रेशियो क्या है, काफ़ी ज़्यादा हाई है। अब इस डेटा को देखिए, ये भी agriculture डेटा है। दो हज़ार तेरह में सतहत्तर स्टूडेंट्स ने लिया था, फोर्टीन में सिक्सटी फाइव ने, फिफ्टीन में एट्टी सिक्स ने, सिक्सटीन में ट्वेंटी टू ट्वेंटी ने लिया था। तो ये देखिए सबसे ज़्यादा अभी तक लिए जाने वाला सब्जेक्ट रहा है टू थाउजेंड सिक्सटीन में, जिनमें से फोर्टी वन और फोर्टी वन में से सक्सेस रेशियो देख रहे हैं एटीन पॉइंट सिक्स रहा है। सेवनटीन में जो कि मैंने अभी डेटा दिखाया, इलेवन कैंडिडेट्स रिकमेंड किए गए थे, सक्सेस रेशियो ट्वेल्व पॉइंट फोर। तो कुछ ऐसा ट्रेंड रहा। तो ये सब्जेक्ट ऐसा है कि कैंडिडेट्स को जानकारी नहीं रहती है, कम लेते हैं लोग जानकारी ना होने की वजह से। तो मेन फैक्टर यही है, मार्केट में सब्जेक्ट मटेरियल अवेलेबिलिटी नहीं हो पाती और गाइडेंस नहीं है प्रॉपर, इस वजह से ये मोस्ट निगलेक्टेड सब्जेक्ट है, बट स्कोरिंग बहुत ज़्यादा है। मैं आग, अब आगे बताता हूँ कि एडवांटेजेस क्या हैं इस ऑप्शनल के। सबसे पहले एक तो डायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं, इसको भी मैं अभी प्रूव करूँगा।
ठीक है। फिर जो सिलेबस है उसी से पूरे क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। जो सिलेबस टॉपिक्स में दिए दिए लिखे गए हैं UPSC के, उसी से क्वेश्चंस आ जाते हैं डायरेक्टली, और PYQs जो होते हैं उनसे डायरेक्टली पूछ लिया जाता है। फिर इसमें अदर ऑप्शन के कंपैरिजन में ज़्यादा एफर्ट्स नहीं चाहिए होते हैं, क्लियर, क्योंकि एंथ्रो वगैरह हो गया या फिर सोशियोलॉजी, इनमें से एनालिटिकल पावर डेवलप करनी होती है फॉर स्पेशली वन सब्जेक्ट, तो काफ़ी ज़्यादा एनालिटिकल हो जाते हैं। अच्छा, ये सब ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बात है कि तीन से चार महीने के अंदर आप प्रिपेयर कर सकते हैं आराम से। तीन महीने में कब होगा? जब आप चार घंटे पर आर देंगे, और चार महीने में कब होगा? जब आप तीन घंटा आराम से, ढाई से तीन घंटा देते हैं, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। So specially this is one of the lovable subject for IFS, Indian Forest Service, because in there only science optionals are available and science graduates are eligible for IFS. So you can opt this optional for IFS. तो यहाँ पे हमारे पास ये मेन मेन एडवांटेजेस हैं। सबसे ज़्यादा क्या है कि स्कोरिंग बहुत है, आप थ्री थर्टी, थ्री थर्टी का थ्री हंड्रेड आराम से ला सकते हैं। बहुत सारे टॉपर्स जो रहे हैं थ्री हंड्रेड टेन, थ्री हंड्रेड ट्वेल्व इस टाइप से मार्क्स लाए हैं। आप गूगल करेंगे यतीश देशमुख महाराष्ट्र कैडर में है आईपीएस, तो इन, इन्होंने कितना गेन किया था? थ्री हंड्रेड सेवन। और सबसे बड़ी बात नॉन agriculture बैकग्राउंड से थे, ठीक है। तो यहाँ पे इन्होंने मैथ तोड़ा कि जो agriculture बैकग्राउंड से जो एस्पिरेंट्स नहीं हैं वो भी ले सकते हैं और अच्छा मार्क्स गेन कर सकते हैं। अब ये मार्क्स कोई अच्छा ख़राब थोड़ा है, ये काफ़ी अच्छा स्कोरिंग है, क्योंकि आउट ऑफ फाइव हंड्रेड ये, ये स्कोर इसको एनालाइज करिए। बाकी सब्जेक्ट्स में क्या होता है, अदर ऑप्शंस में टू फिफ्टी टू थ्री हंड्रेड, और कोई रेयर सब्जेक्ट होते हैं जैसे मैथ्स हो गया, उनमें से बहुत ही रेयर चांस होता है जिसमें से थ्री ट्वेंटी जाता है। तो आपके पास ये एडवांटेज हो जाता है कि इसको कम समय में ज़्यादा एफर्ट ना दे के हम अच्छे मार्क्स गेन कर लें। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि जो रैंक है आपका ऑप्शनल डिसाइड करता है, तो ऑप्शनल यहाँ पे आपको क्या है, agriculture. तो आप इस हिसाब से सोच सकते हैं कि agriculture optional कितना ज़्यादा फायदेमंद है, how much it is advantages for you. Clear? I hope इतना क्लियर होगा। अब मैं प्रूव करता हूँ डायरेक्ट क्वेश्चंस कैसे आते हैं। ये देखिए स्लाइड, यहाँ पे बायोलॉजिकल वीड मैनेजमेंट, ये टॉपिक एक्सप्लिसिटली मेंशन है सिलेबस में। तो यहाँ पे पूछा गया current status of biological weed management, ये कब का है, 2016 का। ये देखिए नेक्स्ट ईयर ही पूछ लिया गया 2017 में, 17 या 18 में आ गया था।
Describe the methods of biological weed management with suitable examples, ten mark, ten marker. तो अगर आपने ये कर लिया होता तो आपको आसानी से आ गया होता, या फिर सिलेबस में जो मेंशन था आपने नोट्स बनाए होते तो आप ये दोनों क्वेश्चंस को टैकल कर सकते थे बिल्कुल आसानी से, बहुत ज़्यादा कोई डिफिकल्टी नहीं है। फिर आप ये देखिए, what do you mean by the term remote sensing and GIS, note करिएगा, remote sensing and GIS. What are the applications in agriculture and forestry. भाई आप agriculture optional पढ़ रहे हैं, वो भी रिमोट सेंसिंग और जीआईएस, तो इसका ऑप्शन, एप्लीकेशन जो होगी कहाँ agriculture और फॉरेस्ट्री में होनी चाहिए, तो आपको ये भी पढ़ना है। अगर आपने टैकल किया होता या इसको सॉल्व किया होता, इस पर नोट्स बनाया होता, तो आप ये देखिए नेक्स्ट ईयर क्वेश्चन क्या आ गया, ये 2017 का है और ये 2018 में आ गया था। मैंने बहुत ज़्यादा पुराने नहीं लिए, अभी लेटेस्ट के ही हैं ये। ये देखिए, explain the utility of remote sensing and geographic information system in agriculture. आया डायरेक्ट क्वेश्चन, कोई ज़्यादा, कोई ज़्यादा डिफरेंस तो समझ में नहीं आया, लगभग वही है, बस घुमा के दिया हुआ है। ये 10 मार्कर था, ये 20 मार्कर, आपको थोड़ा सा ज़्यादा एक्सप्लेन करना था, कोई प्रॉब्लम इसमें नहीं होनी चाहिए। अब ये देखिए कुछ के वी के, बहुत ही ज़्यादा फेवरेट टॉपिक है ये एग्जामिनर्स का, ये हमेशा आता रहता है, एवरग्रीन टॉपिक है, सब ज़्यादा पूछा जाने वाला टॉपिक है। फिर ये आपने टैकल किया होता तो रोल ऑफ के वी के, के वी के क्या है, इसके रोल क्या है, क्या क्या काम करता है, फंक्शंस क्या है इसका, ये पता होता। आप अगर इसको सॉल्व करते तो ये भी आसानी सॉल्व हो जाता। और ये आप टर्म ध्यान दीजिए, मैं गारंटी देता हूँ कि 2013 से लेकर 2022 तक जो मेंस के क्वेश्चंस हो चुके हैं, आपको हर साल ऑलमोस्ट हर साल मिल जाएंगे आपको। क्लियर? तो सबसे ज़्यादा लवेबल सब्जेक्ट है। अगर ये ऐसे नहीं पूछेगा तो आईपीएम के बारे में सेपरेट पूछ लेगा, ठीक है, आईएनएम के बारे में सेपरेट सेपरेट पूछ लेगा। तो सबसे ज़्यादा लवेबल, लवेबल सब्जेक्ट्स हैं या टॉपिक्स हैं। क्लियर? तो मैंने प्रूव किया कि जो क्वेश्चंस हैं डायरेक्टली टॉपिक से आते हैं या फिर PYQ सॉल्व करते हैं तो आपको वहाँ से मिल जाते हैं। तो हमारे लिए सबसे ज़्यादा एडवांटेज इस चीज़ के लिए है कि agriculture optional में सबसे ज़्यादा फ़ायदा यही है कि आप टॉपिक प्रिपेयर करिए, उस पर नोट्स बनाइए, रिवाइज करिए, आंसर राइटिंग करिए और एग्जाम में जाके वही वोमिट कर दीजिए। क्लियर? अभी देखिए समझते हैं कि कैसे प्रिपेयर करना है, क्योंकि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यही है। और गाइडेंस ना हो पाने की वजह से बच्चे इस ऑप्शन को नहीं लेते और बोलते हैं गाइडेंस नहीं है, फिर मटेरियल अवेलेबल नहीं है, ये सारे फैक्टर्स रहते हैं। और जो कोचिंग है एक तो दो चार कोचिंग है, दो से तीन कोचिंग है, एक ऑनलाइन के बी सर की मिलती है, कुछ एक प्रदीप कखाड़क सर की है, प्रदीप सर की है, और या फिर एक इवोल्यूशन की है, ठीक है। बट इस चार्जेस कितने होते हैं, प्रोबेबली फिफ्टीन थाउजेंड अबव ही है, तो आप इस पर काफ़ी ज़्यादा पे करना पड़ जाता है, जिसकी वजह से जो एस्पिरेंट्स हैं इस ऑप्शन को कंसीडर नहीं करते हैं। बाकी ऑप्शन कुछ होते हैं फ्री कर लेते हैं या फिर थोड़ा बहुत फीस, फीस दे देते हैं, ठीक है। तो ये फैक्टर है मेन, मेन जो हैं। सबसे पहले समझते हैं कि इसको कैसे तैयार करना है, ठीक है, क्योंकि सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट यही है। चलिए सबसे पहले क्या करना है, आपको सिलेबस को ब्रेकअप कर लेना है, कौन सा क्वेश्चन कहाँ से आया है इसको समझना है। देन बेसिक बुक्स जो हैं उनको रीड करना है, जो टॉपिक दिया हुआ है एक्सप्लिसिटली सिलेबस में उसको ध्यान देना है और उसके बेस पे ही आपको रीडिंग करनी है। कि, जो टॉपिक है उसके बाहर नहीं जाना आपको, ये आप ध्यान रखिएगा। फिर PYQs को एनालाइज करिए, सॉल्व करने की कोशिश करिए, देन नोट्स प्रिपेयर करते रहिए साथ में, क्योंकि PYQs आपको एक है ना, जब रात में ट्रेन चलती है या फिर बाइक चलती है तो एज अ लाइट ये PYQs यहाँ पे लाइट है, ठीक है। देन रिवाइज करते रहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है ये फैक्टर रिवीजन, क्योंकि आप रिवाइज नहीं करेंगे कॉन्सेप्ट भूल जाएंगे। और जो इसका पेपर टू होता है इसको बहुत ज़्यादा मेमोराइज करने की ज़रूरत रहती है। अभी मैं स्ट्रेटेजी के बारे में बताऊंगा कैसे इसको और प्रिपेयर कर किया जा सकता है, ये तो मैंने थोड़ा सा ब्रॉड बताया, जो प्लान है कैसे कर सकते हैं आप, और 2023 में जो देने वाले हैं उनके लिए भी और 2024 में जो देने वाले हैं उनको तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। फिर आंसर राइटिंग, आप बस इतना करिए, ये सारे स्टेप्स कल फॉलो करिए, आप आराम से गेन कर सकते हैं 300 प्लस मार्क्स, ये मेरी गारंटी है। बस आपको इतनी पे स्टिक रहना होगा, सिलेबस समझना है कहाँ से क्वेश्चन आ रहा है, फिर बेसिक्स पढ़ना है, नोट्स बनाना है उसके बारे में, PYQs एनालाइज करना है, उसके बेस पे भी देखना है कि फिर मॉडिफाई करते जाना है अपने नोट्स को, रिवाइज करना है और answer writing. Ultimately answer writing सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। फिर आया पेपर वन का सिलेबस, तो मैं यहाँ पे थोड़ा थोड़ा ब्रेक करके बता देता हूँ कैसा कैसा सिलेबस रहता है। पेपर वन में से ecology, then agronomy, weed science, forestry, soil science, soil and water conservation, farm management या agriculture इकोनॉमिक्स, बस कोई डिफरेंस नहीं है इसमें, थोड़ा सा फार्म मैनेजमेंट और agriculture इकोनॉमिक्स दोनों कंबाइन है, तो हम इसको प्लस कर देते हैं। फिर एग्री एक्सटेंशन, तो ये टॉपिक्स हो गए, यहाँ से क्वेश्चंस आते हैं। अच्छा, अभी समझते हैं कॉन्सेप्चुअल है कैसा। पेपर टू का भी देख लेते हैं, फिर बताता हूँ मैं। पेपर टू का है ये, ये थोड़ा सा टेक्निकल टाइप का हो जाता है क्योंकि यहाँ पे जेनेटिक्स, जीपीबी को मैंने यहाँ पे इसको शॉर्ट में लिख दिया जीपीबी, यहाँ पे जेनेटिक्स और प्लांट ब्रीडिंग, बस ये दो सब्जेक्ट हैं। अगर आप ये, फिर ये और ये, इन सब्जेक्ट को कवर कर लेते हैं ना, तो आपको सेवेंटी परसेंट मार्क्स यहाँ से गेन कर लेंगे और फिफ्टी परसेंट यहाँ से, पूरा पेपर फिफ्टी परसेंट यहीं से आता है। आप हर ईयर का देख के एनालाइज कर सकते हैं कि यहाँ से भी अराउंड फिफ्टी परसेंट आ जाता है क्वेश्चन। फिर हॉर्टिकल्चर के कुछ क्वेश्चन आ जाते हैं, प्लांट पैथोलॉजी, एंटोमोलॉजी अगर आप इग्नोर भी कर देते हैं, बाई चांस आपके पास टाइम कम है, तो भी कोई दिक्कत की बात नहीं है। कुछ बेसिक्स दो चार जो टॉपिक्स हैं उनको आप प्रिपेयर कर लीजिए। फिर लास्ट में फूड सिक्योरिटी, इसमें क्या है, PYQs, ये सॉल्व कर लीजिए बस, बाकी और आपको इन्वेस्ट करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ का जो नो-, ना नोट्स आपको मिलेगा कहीं, ना कोई देगा आपको, गूगल भी करेंगे तो कुछ नहीं मिलेगा आपको। बस यहाँ पे एक सॉल्यूशन क्या है कि जो जी एस थ्री पढ़ते हैं ना, वहाँ से प्लस PYQs, बस वहाँ सप्लीमेंट करिए, नोट्स बनाइए, आराम से आप क्लियर कर ले जाएंगे। तो इसमें अभी तक देखा होगा कोई ज़्यादा प्रॉब्लम की बात नहीं रही है। अच्छा, UPSC में से सिविल सर्विसेज के लिए और आईएफएस, इसमें क्या है, सीएसई में 500 मार्क्स का आता है और आईएफएस में 400 मार्क्स का। लोग कितना कितना गेन करते हैं, ऑन एवरेज कितना रहता है, 280 टू 300 मार्क्स अगर किसी ने ढंग से प्रिपेयर किया है, और ज़्यादा एफर्ट देगा उसको तो उसके अकॉर्डिंग मिल जाएगा मार्क्स। लोगों ने यहाँ तक के मार्क्स गेन किए हैं 312, 300, 315 तक का यहाँ तक गेन किए हैं agriculture optional. आपने रेयरली सुना होगा कि शायद इतने अच्छे मार्क्स किसी ऑप्शनल में आए, एक्सेप्ट मैथ। मैथ्स ऐसे सब्जेक्ट है ना जहाँ पे स्कोर हाई किया जा सकता है। कनिष्क कटारिया सर हैं, इनका शायद 330 रहा है, 330 प्लस रहा है, वो मैथ्स। इसको सबसे ज़्यादा टफ सब्जेक्ट है मैथ्स, बट ये जो है agriculture optional बहुत ईजी है, मतलब as compare to other optionals. तो आईएफएस में पे कितना मार्क्स गेन कर ले रहे हैं जाके आप देखेंगे ना, तो उनका 200 से 240 आराम से आ जा रहा है, मैक्सिमम 240 तक जाता है, बट ऑन एवरेज 200 रहता है, तो कोई ख़राबी नहीं है इसमें से। जो स्कोर है बहुत अच्छा है और यही आपको ना रैंक दिलाएगा।
और अल्टीमेटली रैंक ही वर्क करती है, क्योंकि आपको आईएएस चाहिए या आईपीएस चाहिए, ये सब डिसाइड यही करता है। optional आप किसी भी टॉपर के इंटरव्यू देखेंगे, इवन दिव्य कीर्ति सर भी यही बताते हैं कि optional आप ऐसा लीजिए जिसको आप एंजॉय कर सकते हैं और हाई स्कोरिंग हो। तो फिर आई होप agriculture किसी को ऐसा तो नहीं होगा कि पसंद नहीं है, बट गाइडेंस और मटेरियल की अवेलेबिलिटी नहीं है जिसकी वजह से लोग निगलेक्ट करते हैं। तो कोई बात नहीं, हम इसका भी सोल्यूशन देंगे। पेपर वन जो है ना, थोड़ा सा कॉन्सेप्चुअल है, आप कॉन्सेप्ट तैयार हो जाएंगे ना तो आराम से राइट कर लेंगे। सारी चीज़ें कॉन्सेप्ट बेस्ड पे हैं और ज़्यादा एफर्ट नहीं चाहिए। सबसे बड़ी बात तो यही है, आप इसको अगर लग के पढ़ेंगे ना तीन से चार घंटे, चार घंटे, तो आप वन पॉइंट फाइव मंथ में क्लियर कर ले जाएंगे, इवन वन मंथ में क्लियर कर देंगे, ठीक है। इतना तो अगर जो नया एस्पिरेंट है उतना उसका नहीं लगेगा, लेकिन जो ग्रेजुएट है, agriculture ग्रेजुएट, वो आराम से कर सकता है। बट जो agriculture नॉन agriculture वाले हैं उसको one point five to two month लग जाएगा। देन पेपर टू है, इसमें से जीपीबी जो बताया था ना, genetics and plant breeding plus plant physiology, बस इतना ही आपको ध्यान देना है, बाकी ज़्यादा कुछ टेंशन की बात ही नहीं है। बाकी बचे हुए topics जो हैं काफ़ी इंटरेस्टिंग है, तो थोड़ा सा टेक्निकल नेचर का होता है, इसमें से मेमोराइज करना होता है, मेमोराइज ज़्यादा करना होता है। Sorry for my bad handwriting, मैं इवॉल्व करूँगा इसको। तो ये रहता है। अब इसको प्रिपेयर कैसे करना है, कितना टाइम पे कैसे किया जा सकता है, ये मैंने बताया। Strategy क्या होनी चाहिए, जो Strategy है, एक वीक में एक यूनिट आराम से, एक या दो यूनिट ख़त्म कर सकते हैं। अगर छोटी यूनिट है पेपर वन के तो आराम से आप कर सकते हैं, लेकिन पेपर टू में वन वीक में वन यूनिट। कैसे? अभी तो ट्वेंटी ट्वेंटी फोर वालों के लिए आसानी है, हालांकि ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री वालों के लिए भी आसानी है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ट्वेंटी ट्वेंटी फोर वाले ध्यान दें वो कैसे प्रिपेयर करेंगे। क्या करना है कि आप जब जीएस पढ़ रहे हैं, ठीक है, तो उसके साथ सप्लीमेंट कर लेनी है, ठीक है, optional उठा लेना है। जब आप स्टैंडर्ड एनसीईआरटी कवर करने के बाद उन कवर करने के बाद फिर optional पे आप आ जाएंगे, ठीक है। जो अगर कोई कोचिंग लेना चाहता है तो अपना कोचिंग ले सकता है। मेरे फ्री लेक्चर्स मैं अभी अपलोड करूंगा optional पे, तो आप उनको अटेंड कर सकते हैं, ठीक है। तो उनके बाद आप optional पे आ सकते हैं। और टाइम ऐसा बनाइए, पहले तो सिलेबस का जो टॉपिक है क्या करना है, टॉपिक देखना है, फिर PYQ देखना है कैसे पूछे जा रहे हैं, देन नोट्स। क्लियर। अभी आपकी ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री वाले वो समझें कि उनकी प्रेफरेंस क्या रहना चाहिए। सबसे पहले वो prelims को तो फोकस करें ही, अगर उनके पास टाइम मिल जा रहा है थोड़ा सा भी, दो घंटे या तीन घंटे शाम को कभी भी, optional ऐसा subject है ना, अगर पसंद है तो आप कभी भी टाइम दे सकते हैं। तो अगर दो से तीन घंटे दे दे रहे हैं शाम को तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। बट हाँ, यहाँ पे सी सेट निगलेक्ट नहीं करना, क्योंकि आपको ये पूरा किल कर सकता है, वन ईयर ख़त्म कर सकता है, ठीक है। इसको आप ज़रूर ध्यान दीजिए, prelims के ओरिएंटेड तैयारी करिए, लेकिन ये उन्हीं के लिए है जो अभी तक optional प्रिपेयर नहीं कर पाए या डिले हो गया उनका, कोई प्रॉब्लम रही है प्रिपेयर करने में, या अगेन रिवीजन करना चाहते हैं, ये उन्हीं के लिए है। तो शाम को दीजिए और आराम से आप करते रहिए थोड़ा थोड़ा। यही मैंने स्ट्रेटजी करी कि टॉपिक PYQs analyse करिए, देन नोट्स बनाइए। ज़्यादा एफर्ट देने की ज़रूरत ही नहीं है। अगर आप अभी पेपर वन भी कवर कर लेते हैं तो पेपर टू आप मेंस के बाद, prelims के बाद, सॉरी prelims के बाद कवर कर सकते हैं, ठीक है। तो क्योंकि आधा बर्डन जो है ना ख़त्म हो गया, देन बचा हुआ बर्डन prelims और मेंस के बीच में ये जो ये वाला टाइम रहेगा, इस बीच में आप optional कवर सकते हैं, ठीक है। आई होप इतना क्लियर होगा। अब मैं बात करता हूँ सोर्सेज की। सोर्सेज क्या है? स्टूडेंट्स कहते हैं सोर्स नहीं है, मटेरियल नहीं है, अवेलेबल नहीं है। तो टी एन ई यू के नोट्स हैं, N G R A U, Acharya N G Ranga जो है यूनिवर्सिटी है हैदराबाद में, वहाँ के नोट्स, और टी एन ए यू जो है तमिलनाडु में, तमिलनाडु agriculture यूनिवर्सिटी, वहाँ के नोट्स काफ़ी अच्छे हैं, दोनों बहुत अच्छे हैं। आप किसी एक को प्रेफर करिए, सब्जेक्ट वाइज मिल जाएगा, आराम से रेफर कर सकते हैं, नोट्स बनाइए अपने। देन अरुण कात्यायन, अगर आप इसको ले लेते हैं, बहुत अच्छी बुक है, दो वॉल्यूम में है, फर्स्ट एंड सेकंड। अगर आप इसको ले लेते हैं और सप्लीमेंट करते कर लेते हैं गूगल से, तो आपको बाकी पढ़ने की ज़रूरत भी नहीं है, कोई दिक्कत नहीं होने वाली। बस आप ये मजबूत रखिए आंसर राइटिंग। कुछ लोग बोलते हैं रेड्डी एंड रेड्डी, डी के दास, ये सब पढ़िए। इवन के बी सर जो हैं वो भी कहते हैं, तो हालांकि मैं एग्री नहीं करता ये दो बुक पढ़ने के लिए, दो बुक्स, क्योंकि आप इन्वेस्ट करेंगे, बुक है अराउंड फोर हंड्रेड पेजेस की। ये जो रेड एंड रेड्डी है फोर हंड्रेड पेज की है और ये डी के दास जो है वो भी five to six hundred pages की है। तो पढ़ना पॉसिबल नहीं है, वो भी इतना शॉर्ट टाइम है। तो आप क्या कर सकते हैं, अगर ले भी लिया है किसी ने, किसी को पढ़ने का ज़्यादा मन है तो सेलेक्टिव रीडिंग करना है, ठीक है। जो सिलेबस में दिया हुआ है उसी बेस पे रीडिंग करें, दोनों बुक से ज़्यादा माथा पच्ची करने की ज़रूरत नहीं है। या तो फिर आप सीधे नोट्स और या तो अरुण कात्यायन। हालांकि आप अगर इस बुक को पढ़ लेते हैं, बहुत अच्छी बुक है ये, काफ़ी अंडरस्टैंडिंग अच्छी हो जाएगी। और हाँ, ये वो उनके लिए कंपलसरी है जो नॉन agriculture वाले हैं या जिन्होंने अभी तक agriculture optional के बारे में जानकारी नहीं ली है कहीं से, या ग्रेजुएटर हैं बट कंटेंट ज़्यादा पता नहीं है या रीड नहीं किया अभी तक, तो आप ये ज़रूर रेफर करिए। तो मुझे ये बुक बहुत अच्छी लगी, इसमें से एक्चुअली सारे टॉपिक्स कवर्ड हैं और ये सिविल सर्विसेज के हिसाब से डिज़ाइन करी गई है।
इसमें से एक्चुअली सारे टॉपिक्स कवर्ड हैं।
देन गूगल सर्च, गूगल बाबा, आप आराम से गूगल में सर्च करिए जो टॉपिक्स नहीं आ रहे हैं या PYQ से पूछे गए हैं बट कुछ कंटेंट नहीं मिल रहा है, तो आप गूगल सबसे अच्छा ऑप्शन। रिपोर्ट्स, कमेटीज़, ये सब रिपोर्ट्स आपको कहाँ मिलेंगी? गूगल से या तो फिर हिंदू से। जो हिंदू नहीं पढ़ रहा उसको इंडियन एक्सप्रेस। और सप्लीमेंट कैसे करेंगे ये सब, ये सारी चीज़ें करंट अफेयर से। कोई एक न्यूज़पेपर पढ़ना है, दो के पीछे मत भागिएगा, देखो दो के पीछे भागेंगे ना तो आपका क्लियर prelims क्लियर होगा ना ही कुछ होगा। अगर prelims नहीं हो रहा तो आपका सिलेक्शन नहीं होगा, तो आपको केवल एक करना है। किसी भी टॉपर की वीडियो देखेंगे तो एक ही जो सब्जेक्ट, एक ही न्यूज़पेपर है वही रिकमेंड करेगा, दो पेपर कभी रिकमेंड नहीं करेगा। बाकी आपकी इच्छा, अपने हिसाब से आप कर सकते हैं। तो ये अभी तक हम लोगों ने सोर्सेज के बारे में बात करी, कौन कौन से सोर्सेस कवर कर सकते हैं। तो यही ओवरऑल स्ट्रेटजी रही है, ऐसे ऐसे हम तैयार कर सकते हैं। अगर आपको अभी भी कोई डाउट है तो आप कमेंट करिए, मैं आपको उसका रिप्लाई करूँगा। अच्छा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो और इस टाइप कंटेंट चाहिए हो आपको फ्यूचर में, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट करते रहिएगा जो जो आपको डिमांड हो, ठीक है।
चाहिए हो आपको फ्यूचर में।
और all the best for your preparation. Thank you so much.